Hello friends, welcome back to my YouTube channel in Medico Aayu. आज हम बात करेंगे आपसे adrenaline injection के बारे में, इसके क्या क्या उपयोग आपको देखने को मिलेंगे, इसके दुष्प्रभाव, इसके साइड इफ़ेक्ट, सावधानियां क्या देखने को मिलेगी, इसके निषेध यानी कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या देखने को मिलेंगे, कब आपको इसको ले सकते हैं, कब नहीं ले सकते हैं, तो पूरा आपको डिटेल से इस वीडियो में बताया जाएगा। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। adrenaline injection के बारे में हम बात करेंगे कि इसके क्या क्या प्रयोग आपको देखने को मिल सकते हैं। adrenaline का यूज़ कहाँ पर किया जाता है, चलो जानते हैं। adrenaline injection में adrenaline नामक हार्मोन होता है जो कि हृदय को स्टिमुलेट करता है और खून के प्रवाह को बढ़ाता है। यह उन लोगों के लिए एक जीवन रक्षक इलाज है जिसका हृदय या इमरजेंसी स्थिति के कारण अचानक काम करना बंद कर देता है, जिसे कार्डियक अरेस्ट भी बोला जाता है, यानी कि इसका उपयोग कार्डियक अरेस्ट में भी किया जाता है। Then इसका इलाज सेकंड अगर हम बात करें तो गंभीर एलर्जिक रिएक्शन में भी इसका उपयोग किया जाता है। adrenaline injection चेहरे या जीभ की सूजन को दूर करता है और एलर्जी से होने वाली हाइव्स को ठीक करता है। इसे डॉक्टर की देखरेख में दिया जाता है। आपकी स्थिति स्थिर होने तक डॉक्टर आपके ब्लड प्रेशर, हृदय दर या ECG पर नज़र रख सकता है। आपको इस injection के बाद भी लंबे समय तक इलाज के लिए डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार अन्य जो दवाएं हैं आपको उसे लेना रहता है। इस दवा से जुड़े सामान्य साइड इफ़ेक्ट में बहुत से नुकसान आपको देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में भी बात कर लेते हैं। ये दुष्प्रभाव इसके हो सकते हैं लेकिन ये हमेशा नहीं रहते हैं। कुछ दुष्प्रभाव दुर्लभ होते हैं लेकिन गंभीर हो सकते हैं, तो आपको इन दुष्प्रभाव के बारे में जानना ज़रूरी हो जाता है। तो सबके पहले हम जानते हैं, इसमें आपको चिंता, स्ट्रेस आपको रह सकता है, आपको बेचैनी रहेगी, कपकपी रहेगी, शिवरिंग रहेगी, आपको डिजीजनेस हो सकती है, ड्राउजीनेस आपको रह सकता है, डायफोरेसिस यानी पसीना आना आपको रह सकता है, घबराहट हो सकता है, नोजिया एंड वॉमिटिंग हो सकती है, हेडेक हो सकता है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो सकती है और आपकी जो हृदय की दर है, तो ये कॉमन से साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर ये अपने आप समाप्त नहीं होते हैं तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर सकते हैं इनके बारे में। अब हम adrenaline injection के बेनिफिट्स के बारे में जानेंगे। गंभीर एलर्जिक रिएक्शन में इसके क्या क्या बेनिफिट्स देखने को मिल सकते हैं। जो adrenaline injection होता है, adrenaline injection को हम बहुत से इमरजेंसी मेडिकल उपचारों के साथ इसको इस्तेमाल किया जाता है, जिससे कि कीट के काटने यानी किसी भी कीट के काटने या डंक मारने, अन्य जो खाद्य पदार्थ होते हैं आपके, दवाओं, लेटेक्स और अन्य कारणों से होने वाली जानलेवा एलर्जी का इलाज किया जा सके। यह हिस्टामिन नामक एक केमिकल जो एलर्जिक रिएक्शन के लक्षणों जैसे कि सांस लेने में कठिनाई होना, हाइव्स, सूजन, इन्फ्लामेशन आदि के लिए जिम्मेदार होता है, जो कि इनके रिलीज़ के कारण होने वाले इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स को कम करने और एलर्जिक रिएक्शन को कम करने का काम करता है। अब हम जानेंगे कि जो adrenaline injection होता है वो काम कैसे करता है। adrenaline एक अल्फा और बीटा एड्रेनर्जिक एगोनिस्ट है। ये आपके फेफड़ों में मांसपेशियों को आराम देता है और गंभीर एलर्जिक रिएक्शन एनाफाइलैक्सिस के दौरान होने वाले स्पाज्म, घबराहट, घरघराहट और सांस लेने में कठिनाई से राहत आपको देता है। अब हम इसके प्रिकॉशंस के बारे में आपको बताएंगे कि क्या क्या प्रिकॉशंस आपको रखना चाहिए। अल्कोहल के साथ इसका यह मालूम नहीं है अभी तक कि adrenaline injection के साथ अल्कोहल का सेवन करना सुरक्षित है या नहीं, तो आप हमेशा अपने डॉक्टर से सलाह लें उसके दौरान, उसके बाद ही आप इसका उपयोग करें अल्कोहल के साथ। गर्भावस्था के बारे में जान लेते हैं तो गर्भावस्था के दौरान adrenaline injection का इस्तेमाल करना असुरक्षित हो सकता है। हालांकि इंसानों से जुड़े जो शोध होते हैं उनमें और जानवरों में किए गए शोधों से ये पता लगता है कि जो गर्भाशय में जो शिशु विकसित हो रहा है उन पर यह हानिकारक हो सकता है, यानी कि प्रेगनेंसी के दौरान यह हानिकारक आपको हो सकता है। आपके डॉक्टर पहले इससे होने वाले लाभ और संभावित इसकी जो हाई रिस्क होती है उससे आपकी कंपैरिजन करेंगे, उसके बाद ही आपको इसको लेने की सलाह देंगे। तो आपको प्रेगनेंसी में इसे बिल्कुल ही अवॉइड करना है, इसको नहीं लेना है। अगर हम यहाँ पर जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर होती है, स्तनपान करवाने वाली महिलाएं होती है, उनमें बात करें तो adrenaline injection स्तनपान करवाने वाली महिलाओं के लिए असुरक्षित है, उनमें भी यह नहीं लेना है क्योंकि यह बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती है। एंड ड्राइविंग करने के दौरान यह सेफ रहती है, इस पर कोई असर नहीं होता है। किडनी की अगर बात करें तो किडनी रिलेटेड और लीवर रिलेटेड डिजीज़ जिनमें रहती है उनको यह injection नहीं लेना है, आप डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। अब हम जानेंगे कि adrenaline injection के ड्रग इंट्रैक्शंस क्या क्या हो सकते हैं, यानी कि कौन सी दवाइयों के साथ इसके ड्रग इंट्रैक्शंस देखे जाते हैं। जैसे कि अल्फा एड्रेनर्जिक ब्लॉकिंग ड्रग्स के साथ इसके ड्रग इंट्रैक्शंस देखे जाते हैं, एंटीहिस्टामिन्स के साथ देखे जाते हैं, कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स के साथ देखे जाते हैं, डायूरेटिक एंड लीवोथायरोक्सिन सोडियम के साथ, MAO inhibitors के साथ। तो बहुत से ऐसी दवाइयाँ होती है जिसके साथ इसके ड्रग इंटरेक्शन से देखे जा सकते हैं। यदि आप एक ही समय पर अन्य दवाओं जैसे कि मैंने आपको बताई है इनका सेवन करते हैं इसके साथ, तो adrenaline injection का प्रभाव इसका परिवर्तित हो सकता है, यानी कि चेंज हो सकता है। यह दुष्प्रभाव के प्रति आपको आपकी जो रिस्क है उसे बढ़ा सकता है, या इसकी वजह से शायद आपकी दवा अच्छे से काम ना करे, ऐसा भी हो सकता है। तो आप हमेशा जब भी आप कोई और दवाई लेते हैं इसके साथ, तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं, उनसे कंसल्ट ज़रूर करें, उसके बाद ही आप इनका सेवन करें या फिर ऐसे इंजेक्शंस को यूज़ में लें।
अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करना फ्रेंड्स। Thank you.